राधा वल्लभ श्री हरिवंश, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक साल से अठारह साल तक के बच्चों को ज़िद्दी होने से कैसे रोका जाए। देखिए, एक साल से पाँच साल तक के बच्चे थोड़े बहुत तो ज़िद करते ही हैं, लेकिन इसी बीच माँ बाप के द्वारा की गई दो बहुत ही बड़ी गलतियाँ जो कि उन्हें इतना ज़्यादा ज़िद्दी बना देती हैं कि जीवन भर फिर कहना नहीं मानते। यही बच्चे फिर लिविंग रिलेशनशिप में रहना है, गुरुदेव के पास तो ऐसे ऐसे बच्चे आते हैं कि लिविंग रिलेशन में तलाकशुदा के साथ रहे और फिर धोखा मिला, कुछ बच्चे उन्हें जो है खुदकुशी कर ले, कुछ बच्चे जो है शराब पी रहे हैं, बिल्कुल बात नहीं मान रहे हमें इसी पार्टी में जाना है। तो वो ज़िद का कारण, सबसे पहली गलती क्या है कि हम जो है उन्हें विकल्प देते हैं, कोई भी चीज़ चुनने के लिए कहते हैं। जैसे छोटे से आदतें क्या शुरू हो जाती हैं हमारी ही, हम कहते हैं बेटा बताओ आज क्या खाओगे, जो खाओगे मैं वही बनाऊँगी, या फिर बेटा बताओ कौन से रंग के कपड़े पहनने हैं मैं वही पहनाऊँगी, या फिर जो है कौन सा आपको खिलौना पसंद है। आप बाज़ार जाते भी हैं कभी भी बच्चों से यह ना पूछे कि कौन से खिलौना आपको कौन सा चाहिए, बिल्कुल नहीं। जब हम बच्चों को ये विकल्प यानी चुनाव करने का मौका देते हैं तो उन्हें ऐसा मतलब उनकी आदत बन जाती है, उनके मन में ये प्रभाव पड़ता है कि हम जो कहेंगे हम महत्वपूर्ण हैं, हमारे मन के अनुसार चीज़ें होंगी। तो ये मतलब उसकी आदत डलवा रहे हैं कि आप जो कहेंगे आपके मन के मुताबिक चीज़ें होंगी, लेकिन संसार में ऐसा कभी भी नहीं होता है। संसार में कोई भी चीज़ें हमारे मन मुताबिक नहीं होती हैं। अगर आप ऐसा करते ही रहे, नहीं संभल पाए, तो एक दिन ऐसा होता है, एक, एक बार बच्चा, जैसे कि आज हम पूछ रहे हैं, लेकिन कभी हैसियत होती है कभी नहीं होती। जैसे कि आ, मेरे भाई का एक दोस्त है, तो वो अपनी बहन की शादी में जो है बाइक लेने की ज़िद कर रहा था। अब बताइए, मतलब मेरी मम्मी ने बताया कि बताओ वो जो दोस्त है उसका, तो बहन की शादी में लोन रहता है मम्मी की पापा के ऊपर, ऊपर से वो बहन की शादी में ही बोल रहा था कि मुझे बाइक चाहिए, दो तीन दिन भूखा रहा, इतना ज़्यादा ज़िद से परेशान रहे। अब लोन में माँ बाप हैं तो कैसे दिलाएं। तो एक दिन इसी तरह से जिद बढ़ती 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 जाती है। तो कभी भी बच्चों को विकल्प चुनाव देने की गलती ना करें। आप उन्हें बताएं कि आपके लिए इस समय पे ये रंग के कपड़े पहनना सही है, ये सही है, और आप बिल्कुल भले ही आप कितने बड़े आदमी हो, यही चीज़ें बड़े होकर के जो है फिर हमको यही ड्रिंक पीना है, शराब पीने की आदत, फिर पैसे दो, फिर हमको इसी पार्टी में जाना है, क्यों नहीं जाने दे रहे, एक बहुत जल्दी उम्र में हमको मोबाइल चाहिए, हमको बाइक चाहिए, हमको यहीं इसी शहर में पढ़ने जाना है, कभी कभी अच्छी ज़िद भी होती है कभी बुरी होती है, हमको यही पढ़ाई करना है और फिर जो है लिविंग रिलेशनशिप में ही रहना है, इसी से शादी करना है, ये ज़िद बढ़ती ही जाती है। तो समझिए ये आदतें हम ही पट्ठा बैठा देते हैं, यानी कि जब वो मटका ठोस हो गया ना आदतों का अभ्यास अगर एक चीज़ का हो गया, तो छोटे बच्चे से एक से लेकर पाँच साल तक जब इस समय बच्चा टॉफ़ी मांग रहा है, कुरकुरे मांग रहा है, खिलौने कोई मांग रहा है, तो उस समय आपको जो है वही ज़िद पूरी नहीं करनी, भले ही आप थोड़ी देर बाद दे दें, लेकिन उस टाइम जो चीज़ बन रही है ना वो ज़िद पूरी नहीं करनी है। बच्चे को यही समझो कि कौन सी न्यूट्रिशन वैल्यू माइंड के डेवलपमेंट के लिए, ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, तो फिर हमारा काम ही क्या रहेगा, ठीक है। तो हमें हमेशा यही कहना चाहिए कि जो बना हुआ है बच्चे वो खाओ, वो खाना सीखो। अगर वो कोई ज़िद कर भी रहा है कि ये मुझे खाना है तो कभी और बना करके दें। देखिए अगर वो मैगी कह रहा है तो बिल्कुल भले ही आप पास्ता बना दें, लेकिन मैगी बना के ना दें, उसकी ज़िद पूरी ना करें।
पहली ज़िद क्यों कह रही हूँ, इसी तरह से मार्केट में अगर कोई बोल रहा है खिलौना वगैरह तो उस खिलौने को न, भले ही कोई और खिलौना दे दें, लेकिन वो खिलौना है, और फिर पूछें कभी ना कि क्या लेना है, किस रंग के कपड़े लेना है, क्योंकि और डाइवर्ट यानी शर्तों के माध्यम से उनको बांधने की कोशिश करनी है कि अगर आप ये करो थोड़ा सा तब मैं आपको दूंगी, या फिर बड़े बच्चों को जैसे कुछ चीज़ें लेने का प्रयास कर रहे हैं कि मोबाइल के फिर बाइक ले रहे हैं, तो आप टेंथ पढ़ रहे हो तो इतने नंबर लाओ तब जो है आपको ये चीज़ें मिलेंगी, या फिर जो है थोड़ी थोड़ी मतलब उस चीज़ को भुलाने की, जाओ पौधों को पानी दे के आओ, कपड़े अरेंज कर लो, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा काम में फंसी हूँ, इस चीज़ को कंप्लीट कर लो फिर मैं आपको दूंगी। तो थोड़ा सा माइंड डाइवर्ट और ये भी उनका अभ्यास होगा, मतलब उनकी प्रैक्टिस होगी कि हाँ मैं ये काम करूँगा तभी मुझे कोई चीज़ मिलेगी। तो काम का भी एक तरफ से अभ्यास बनेगा और उनकी थोड़ी सी मतलब ये भी माइंडसेट उनका बनेगा कि कोई भी चीज़ सरलता से प्राप्त नहीं हो सकती है, ठीक है। तो कुछ मेहनत भले ही आप कितने बड़े आदमी हों, पैसे दाम सब कुछ हो, लेकिन ये इस चक्कर में कि हम अपने बच्चों को किसी प्रकार की कमी ना होने दें, हर एक सुविधा उपलब्ध कराएं, इसमें बच्चों को जो है हम बहुत ज़्यादा मतलब ज़िद्दी बना देते हैं। फिर वो इतनी ज़्यादा अपेक्षाएं करने लगते हैं हर एक चीज़ से कि बॉस हमारे मन का क्यों नहीं है, इस दोस्त ने हमारे मन के अनुसार क्यों नहीं किया, ये बिल्कुल सहन शक्ति नहीं रही, किसी ने बहुत तेज़ से बातें करी तो फिर उनको गुस्सा आता है। इसी तरह से हर चीज़ थोड़ा सा माँ बाप को ही आदत डालनी चाहिए, थोड़ा सा तेज़ बोलने की भी, कभी उनको डांटने की, कभी बहुत ज़्यादा प्यार से समझाया, हर चीज़ का जो है बैलेंस होना चाहिए, वरना बाहर कुछ चीज़ें जो है वो सहन नहीं कर पाते हैं और इसी से जो है ज़िद बढ़ती जाती है। ये चीज़ है। दूसरी चीज़ है मोबाइल। मोबाइल की वजह से जो है बच्चे इतना ज़्यादा जो है ज़िद्दी हो जाते हैं कि पूरा उनका कॉन्सेंट्रेट यही हो जाता है कि मोबाइल किस प्रकार से पाऊँ। इतनी नफ़रत करने लगते हैं माँ बाप से अगर वो मोबाइल नहीं देते हैं। बड़े बच्चे तो फिर ख़रीदने के लिए कहते हैं, अभी तो छोटे बच्चे जो है अभी देखने के लिए दो, तो नफ़रत भी होने लगती है क्योंकि पूरा माइंड वो मतलब शरीर पटक मतलब हाथ पैर पटकने में या फिर चिल्लाने और भूखे रहने में ये सारे नाटक करते हैं, पूरा दिमाग लगा देते हैं कि मोबाइल मिल जाए। तो इससे जो है ज़िद को बढ़ावा मिलता है क्योंकि माइंड उनका केवल एक तरफ रहता है, कॉन्सेंट्रेट मोबाइल की तरफ रहता है, सोच विचार सारे वहाँ, तो दूसरी तरफ वो क्रिएटिविटी लगा ही नहीं पाते, इसलिए जो है बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाते हैं, नफरती। यहाँ तक कि एक न्यूज़ है तो उसमें जो है माँ ने मतलब गेम खेलने के लिए जो है मोबाइल नहीं दिया तो माँ की उसने हत्या कर दी। सच्ची ये घटना है, कोई यूँ ही नहीं बता रही हूँ, माँ की बेटे ने हत्या कर दी मोबाइल के कारण। तो आप जो है यूट्यूब पे सर्च करके देख सकते हैं, न्यूज़ आज भी पड़ी है। तो इसलिए जो है थोड़ा सा सतर्क रहना चाहिए, तो थोड़ा सा संभल के रहिए। मोबाइल सबसे ज़्यादा जो है ज़िम्मेदार होता है बच्चों को ज़िद्दी बनाने में, जो कि हम ही सबसे पहले मतलब बच्चा खाना खा ले, थोड़ा सा बच्चे का मन बहल जाए, थोड़ा सा मैं ये कर रही हूँ तब तक मोबाइल दे दूँ। एक छोटी सी गलती पाँच मिनट के लिए आप अच्छी चीज़ें यानी भजन ही लगा के दे दें कि अच्छा चीज़ बच्चा सीखे, लेकिन वो अच्छा चीज़ भी देखता है, धीरे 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 अभ्यास यानी एक चीज़ कुछ गलत देख लेता है तो मतलब अच्छा भी देखता है गलत भी देखता है, गलत का प्रभाव जल्दी पड़ जाता है। इसलिए अच्छी चीज़ें भी आपको सीख के बच्चों को सिखाने की कोशिश करना है। माँ बाप वो मोबाइल नहीं है, हम हैं।
तो इसलिए जो है पहले सीखें, फिर बच्चों को सिखाएँ। छोटी सी चीज़ के लिए भी बच्चों को मोबाइल बिल्कुल ना दें, वरना उनकी क्रिएटिविटी पूरी की पूरी जो है बंद हो जाती है। दिमाग ही वो सोचने समझने की क्षमता उनकी कम हो जाती है, आँखें तो कमज़ोर होती ही हैं, क्योंकि पूरा माइंड जो है उसी तरफ लगा देते हैं। तो ये दो बातें ध्यान रखनी है कि बच्चों को विकल्प करने के लिए बिल्कुल नहीं देना है, जो उनके लिए सही है आप उनको बताएं। दूसरी चीज़, मोबाइल से उनको दूर रखने की कोशिश करना है। हो सकेगा तो वीडियो दूंगी कि मोबाइल से बच्चों को कैसे दूर किया जा सकता है। इसी तरह से पूजा पाठ, धर्म, रिश्तों में सामंजस्य को लेकर के कई वीडियो बनाती रहती हूँ, तो एक बार चैनल पर ज़रूर आइएगा और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।